नमस्कार दोस्तों, चंद्रशेखर आजाद उत्तर प्रदेश में होने वाले निकाय चुनाव को अखिलेश यादव और जयंत चौधरी के साथ गठबंधन करके लड़ेंगे तो क्या बसपा सुप्रीमो मायावती को इससे बड़ा झटका लगेगा? जी हाँ मित्रों, आपको बता दें कि जिस तरीके से चंद्रशेखर आजाद ने खतौली में जयंत चौधरी के पार्टी को अपना समर्थन दिया और वहां पर जीत दिला दी, तो इससे आपको बता दें कि अब चंद्रशेखर आजाद ने सीधा और साफ ऐलान कर दिया है कि वो आगे जो उत्तर प्रदेश में निकाय चुनाव होने हैं उसमें भी अखिलेश यादव और जयंत चौधरी के साथ गठबंधन के साथ चुनाव लड़ेंगे। अगर आपको बता दें कि दलित इस बार निकाय चुनाव में चंद्रशेखर आजाद का साथ देते हैं तो इससे बसपा सुप्रीमो मायावती को साफ है कि उनको झटका लगेगा, मायावती की पार्टी का ग्राफ गिर जाएगा। लेकिन अगर चंद्रशेखर आजाद के गठबंधन पर दलित समाज वोट नहीं डालता है तो मायावती को बड़ा ही फायदा होगा, क्योंकि आपको बता दें कि मायावती लगातार दलित मुस्लिम गठजोड़ को एकजुट करके अपनी पार्टी को फिर से नए सिरे से खड़ा करने की कोशिश कर रही हैं। इमरान मसूद हों, चाहे आपको बता दें कि विश्वनाथ पाल हों, और हाल ही में जिस तरीके से अतीक अहमद की पत्नी शाइस्ता परवीन ने जो है बसपा का दामन थाम लिया है, तो इससे सीधा स्पष्ट हो रहा है कि मायावती दलित मुस्लिम और पिछड़े वर्ग का एकजुट करके अपनी पार्टी को फिर से तैयार करने की कोशिश कर रही हैं। तो देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि इस बार दलित समाज के लोग, मुस्लिम समाज के लोग चंद्रशेखर आजाद का साथ देते हैं या नहीं। अगर इस बार चंद्रशेखर आजाद का साथ देते हैं, नगर निकाय चुनाव में चंद्रशेखर आजाद की पार्टी को वोट करते हैं, वो गठबंधन को वोट करते हैं, तो सीधा आपको बता दें कि 2024 में चंद्रशेखर आजाद की बड़ी राजनीतिक जमीन तैयार होने वाली है। 2024 के लिए लोकसभा चुनाव में चंद्रशेखर आजाद की पार्टी का एक बड़ा किरदार रहेगा, तो ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा। साथ ही आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश निकाय चुनाव अभी सीधे तीन महीने के लिए टाल दिए गए हैं। सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला आया है, जिस तरीके से हाल ही में इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच ने यह फैसला सुनाया था कि उत्तर प्रदेश के निकाय चुनाव जल्द से जल्द कराए जाएं और उत्तर प्रदेश निकाय चुनाव में ओबीसी का आरक्षण खत्म कर दिया जाता है। तो इसको लेकर आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश सरकार ने याचिका दायर की है सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट का यह आदेश आ चुका है कि वो सीधे और सीधे तीन महीने के लिए यूपी निकाय चुनाव टल गए हैं और जो ओबीसी का आपको बता दें कि ओबीसी चुनाव ओबीसी आरक्षण मिलेगा, इसके बाद ही ओबीसी के लिए आपको बता दें कि पूरी तरीके से जो भी उनका आरक्षण है वो दिया जाएगा, चुनावी आरक्षण। इसके बाद उत्तर प्रदेश में लगभग तीन महीने बाद मार्च में जो है निकाय चुनाव होंगे। तो ये बड़ी खबर है कि निकाय चुनाव टल चुके हैं। ओबीसी आरक्षण को लेकर आपको बता दें कि विवाद बढ़ा हुआ है और वो सुप्रीम कोर्ट में उत्तर प्रदेश सरकार ने याचिका दायर कर दी है। आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद।